दोस्तो जिन लोगों को धन की कमी हो जिन लोगों के घर में धनना टिकता हो या फिर धन कमाने की इच्छा हो केबल ही उन्हीं लोगों के लिए विशीज रूपत त्यार की गई ये वीडियो है आज की इस वीडियो में जो हम आपको उपाय बताने वाले हैं इस उपाय को करने से हर किसी की घर में दन दानने की बरकत होने लगती है धन खूब आने लगता है। इस से कई गुणा होकर के आपको फ़ल मिलने लगता। आप सभी का स्वागत है आपके बने यूटीब चैनल में आंपको आज मैं आपको देने गर के दरवाजे पर डाल देए एक छोटी चीज गरीबी भूल जाएगी घर का रास्ता दोस्तों माता लक्ष्मी की पूजा के साथ साथ विश्मु भगवान की पूजा करने से माता लक्ष्मी का आप घर में स्थाईवास होने लगता है जिन लोगों को धन की कमी रहती है जो लोग आर्थी ग्रूप से कमजोर है या पिर जो लोग धन कमाने की इच्छा रखते हैं वे सभी व्यक्ति माता लक्ष्मी की पूजा तक आउश्य करते हैं ऐसा कौन व्यक्ति होगा जो माता लक्ष्मी को प्रसन नहीं करना चाहता है या फिर ऐसा कौन व्यक्ति है जो धन कवाना नहीं चाहता है ऐसा कौन है जो व्यक्ति अपने घर में धन दाने की बरकत नहीं करना चाहता है धन हो या फिर धन की कमी हो उसके बावजूद धन और ब और हमेसा दन की बरक्कत बनी रहें दोस्तों कमेंट बोक्स में जैवजरंगोली लिखना ना भूले साथी साथ वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य करें दोस्तों अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं आप इस वीडियो पर नए हैं तो दोस्तों आप बेल के आइकन को दवानन ना भूले इसने दोस्तों हमारे सभी लेटेस वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा दोस्तों हरकोई व्यक्ति पैसा कमाने के लिए बहुत मैनत करता है मन चाही नोकरी मिल जाए या मन चाहां पैसा मिल भी जाए तो भी उस पैसे को समाल कर रखना ववनावश्य वरूप से घर्चना हो जाए इस बात को रखना कायम रखना ये बहुत ही मुश्किल होता है बहुत से लोगों की यही समस्या है कि धन आता तो है लेकिन टिकता नहीं है दोस्तों हमारे सास्तोर में बताया गया है कि धनकी देवी माता लक्ष्मी जिसकी व्यक्ती पर प्रसन होती है उसे घर में कभी भी धनकी कोई कमी नहीं होती है उनके घर में सदेव सुख समर्दी बनी रहती है इसले तो आज की इस वीडियो में हम आपको जो उपाय बताने वाले हैं वेद माता लक्षमी को परसंद करने के लिए है ताकि आपके घर में हमेसा सुक समर्दी बनी रहे और सभी कष्टों से आपको मुक्ती मिल जाए जो आज हम आपको उपाय बताने वाले हैं इसे धनकी देवी माता लक्ष्मी परसंड होती है और अपने भक्तों के घर में सदेवास करती है आज की इस वीडियो में हम आपको एक बहुती छोटा सा और आसान और असरदार उपाय बताने वाले हैं उपाय को जानने से पहले दोस्तों कमेंट बॉक्स में जै बजरंग बली अवशे लिग दे उपाय को जानने से पहले दोस्तों कमेंट बॉक्स में जै बजरंग बली अवशे लिग दे दोस्तों माता लक्ष्मी को परसंड करने के लिए किसी भी तिथी सुब मुरत या वार क्या और सकता नहीं है सभी दिन सभी वार सभी मुरत माता लक्ष्मी के ही है इसलिए दोस्तों आप इस उपाय को किसी भी दिन कर सकते हैं लेकिन जेज दिन भी आप इस उपाय करना चाहते हैं उज दिन आप जल्दी उठ जाए प्रत्यकाल नहाद हो करके स्वच्छ वस्तर धारण करें दोस्तों हो सके तो आप लाल रंग के वस्तर धारण करें अगर आ अब आप एक लोटा ले, लोटे के अंदर थोड़ा सा गंगाजर डाल करके बागी के साफ पानी से उसे आप भर ले, अगर संबभ हो तो सारा ही गंगाजर डाल ले, उसके बाद दो अपने घर में जहां कए भी आप पूजा करते हैं, उस पूजा मंदिर में जाएं, और सभी विश्नु को और माता लक्ष्मी को तिलक करें और थोड़ा सा हल्दी का तिलक उस पानी में लगा दें और लोटे पर भी थोड़ा सा तिलक लगा दें उसके बाद अपने मस्तक पर भी तिलक करें उसके बाद आपको दोस्तों दो प्लेट लेनी है एक भगवान विश्नु के के लिए और एक माता लक्ष्मी के लिए एक प्लेट में आपको मिष्ठान और एक प्लेट में आपको फल रखने हैं अगर दोस्तों आपको मिष्ठान और फल नहीं दख सकते हैं तो आप एक में मिष्ठी और एक में गुड़ रखें अब गुड़ वाला जो है प्लेट उसे बगवण विश्नु को लगाएं, इस प्रकार से भोग लगा लेने के बार, आप अपनी सभी समस्याएं, माता लक्षमी जी शी और भगवाँ विश्नु से कह दे, उसके बार अपनी मन्नों काम नंइ माज़त के आती करें इतना काम हो जाने के बाद आप पुने बैठ जाएं उसके बाद आप माता लक्ष्मी के सबसे प्रभाव साली मंत्र ओम श्री श्री एनम है इस मंत्र का 108 बार जाब करें इस मंत्र का 108 बार जाब हो जाने के बाद आप 21 बार विश्णु वगवान के लिए समर्पित महा मं मंत्र का जाब भी करें मंत्र है ओम नमो भग्वते वासु incubi अ मंत्र नमा प्रभाश से मंत्र यह सब्सक्राइब होगा निया कि अपने 108 zaj कि जम सक्या में जब कर लें उसके वाद दोस्तों आपको वे लोटा इसमें आपने जल गंगा जल और साथी साथ हल्दी में लाई है उसे लेकर जाएं और अपने घर के मुख्य दरवारे द्वार पर जाएं और वहां जाकर किसका छिड़काव कर दें दोस्तों यह जो जल है जिसे अपने घर के दरवाजे पर शड़का है यह जल बहुती पमित्र और सतिशाली है आपको इसे पूरी तरह से अपने दरवाजे पर खाली नहीं करना है थोड़ा सा बचा ले और इसे फिर अपने घर के अंदर भी शड़काव करें इसे अपने घर में शड़कने से सभी और माता लक्षमी ऐसे घर में कभी वास नहीं करती है और माता लक्षमी उस घर में वास करने लगती है और आपके घर को हमेशा धन दोलक से भर्या रखती है दोस्तों घर में चड़काव कर देने के बाद थोड़ा थोड़ा जल गर के सभी सदस्यों के उपर डाले और अंत में अपने उपर भीश का थोड़ा सा चड़काव कर ले दोस्तों ऐसा करने से माता लक्षमी और भगवा होती जल्दी खुशकवरिया सुनने को मिलती है दोस्तों आपको इसका विशेश ध्यान यह रखना है कि जो भी घर में गंदे स्थान होते हैं जैसे कूड़ा रखने का स्थान सोचाले आदी इस प्रकार के स्थानों पर आपको इस पविस्त्तर जलका फिरकाव बिलकुल भ पिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए देम एज़ाज धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जैवजरंग वली